बीच में घूम रहा है आप से निमेदन है कि उसे बिठाइए जैभूनेश्वरी यूँआ संग ये है डॉक्टर राजकुपार के चाने वालों का संग इन दोनों के बीच क्रिकट का मैच चल रहा है आप सबका इसमें स्वागत है सुस्वागत है अभी तक जिस टीम ने एंट्रिफी दी हुई है काका गंडर देवा के साथ हमारी टीम को डालो हमारा पहला खेल चिकल सिंग्री के साथ रहे उन लोगों को भी पहला राउंड चाहिए तुम्हें भी चाहिए क्या तुम लोग हर साल है सही परेशान करते हो रहे तुम चुप रहो क्या करना है हम लोग देख लेंगे अब जाओ तुम लोग आराम से खेलो अब देखना हमारे तेवर तुम चलो अभी जो गेम चल रहा है डोडा खीकरा डंडा देवकर संग के साथ और सामने है और मेन आर्मी चिंकर सिंग्रे अपने इंडिया पाकि अब तुम आणरी के पास जलते ही पीछे जा लूंगी पहन के मैच खेलने आया है प्लेयर है कि काय चड़ाने वाला क्या हुआ हार गय क्या जितनी एंट्री फिस क्रिकेट खेलने के लिए भरते हो उतने में एक तालाव या वाइन शॉप भाड़े पर लेकर तुम लोग कमा भी सकते हो एई जाते जाते ये बड़े पापा के घर देते जाना क्या है आरे पता नहीं ये लोग कौन है बार में तब से जगड़ा कर रहे हैं भाई पूरी बोटल पीली जब मैंने पैसा अब यहां बच्चों को अपने साथ ले गए थे और डोड़ा सिंग्रे के लड़के लोगों के हाथों मार खा करा गये जाओ कहीं फासी लगा कर मर जाओ लेकिन हमने भी मारा तुने कितना मारा मुझे पता है वो गुली कमीना आया था क्या नहीं क्या है गणपती यह मुझे धंकी दे रहे हैं फिर से खंबा मांग रहे हैं बाई अच्छा ठीक है दे दो नमस्ते वो लोग कहां पर बैठे हैं वहां बैठा है बाई और कि द तमीनों मेरे बार में आकर मेरे ही लोगों को धंकी दे नहीं चोड़ा अरे तुमारी इंपट कैसे हैं उस गाहों से यहां आकर धंकी दे देले की एक एक के हड़ी तोड़ दूगा अरे किसी को नहीं छोड़ूंगा सुनो बहुत हो गया अब उस गुली का कुछ करना ही पड़ेगा अपोड़ किसी तोड़ ख़ू खड़ू़्ंध। झाहात ही प्युभ हो गया अरे किसी हो झाहातgers थे तोड़ी बंस करना ही एक की पराओ भी का सी में दोथर्ट छोड़ूंधाय उस्चे तोड़ं जब धन्सकैंधी आपस्ये कडिस का आय ठहेब起ी अपैने उलजाए जां मेदानि meer झा सकता możemy थे लिएो मेदानि led को आसे थैज के लिए Source कि मुझे अभी के अभी सो रुपे चाहिए यहां चटनी बनाने के लिए पैसा नहीं है मैंने क्या पैसों को जाड़ लगाया है कि वह हुआ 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 है इस घर में जो भी बचा है वो सिर्फ टीवी ही बचा है यह उसे भी तोड़ देगा यह ले उसे दे भाईया यह लो भाईया कि दोनों मा बेटे मिलकर खेती के काम से जो पैसा मिलता है वो छुपा कर रखती हो गया टीवी पर भाई का सौंग आया इसलिए टीवी बच गया समझे नहीं तो कानी खतम हो जाती इसकी आज नहीं तो कल कभी ना कभी तो यह होना ही है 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 और मेरे पैसे तोना अचे जाना दोन मुझेज स्चादी करेगी कि बोल को ले कर जा तो र Vermeur करे काुछे जाना है छादी करेगी क्या बोल तो लेकर जा फ़िए एंढुडवर जाना है मुझे जाना है ञादी जाना है वह ओप एह रहों तुप रहे वह दूसरी है आप यह एका नहीं के बोलेगी तो मैं नहीं दूंगा दोड़ा अश के मेरे सधुर की बेटी거든 कर लोगी अबापको ड़ यह कार देगा तो ही शादि करूंगा नहीं तो नहीं करूंगा तब हलो कई से हैं आपकुक। तीक है मैं खाना भू वो निखाना खाया वो पढ़ रही है हाँ ठीक से पढ़ाई करतो रही है अब वो कंप्योटर की पढ़ाई करती है मुझे कुछ समझ में नहीं आता वो गाय खरीदने के लिए पैसे भेजेंगे आपने कहा था ना हाँ भेजे क्या ठीके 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 रखूं अरे यह क्या मा जब पापा ने फोन किया था तो भाईया की शिकायत क्यों नहीं कि आपने आरे तु चुपकर वो आदमी एक तो गुस्सेवाला है वीजा कैंसल करवाकर यहां आकर बैठ जाएगा फिर बाप बेटा जगड़ा करेंगे और हम दोनों को देखना पड़ेगा फ इतने दिनों तक कहा गाय थे तुम नमस्ते सर क्या करें पास करवाने के लिए कुछ लेलो ना सर क्या पास होना है मैंने सब तरह से सोच कर देख लिया सर मैं तो कुछ भी कर लो पास होना ही नहीं है इसलिए इस बार पैसे देकर पास होना चाहता हूं बस और कुछ नहीं द दसवी में पांच पेपर के लिए मैंने दस अजार दिये थे अभी एक पेपर के लिए बीस अजार मान ले यह बारावी है भाई क्या बोले आपको देखो मुझे वो सब नहीं पता मेरे बाप के आने से पहले मुझे डिग्री में जॉइन होना है उच्छ भी करके मुझे पास सिग्रेट चाहिए तुषे पहले तुने मुझे से जितने भी पैसे लिये ना वो मैं कैसे वसूल करता हूं तु देखते रहना क्या वे गुली कॉले जेकर आया क्या हरे मेरा कॉले चोड़ो तुम्हाली गाड़ी के पिछे लड़की को भगा कर ले जाने के लिए फ्री ऐसा स्टीकर लगवाने को बोला ता लगाया है कि नहीं जल्दी लगा लो जरूरत पड़ेगी अब क्या हुआ तुझे सुझे सु इसकी अच्छे से खातिरदारी करता हूं मेरे पावर क्या है पता चलेगा इंजेक्शन नहीं लिया था नहीं यार इंजेक्शन तो नहीं लिया लेकिन नाइट में लाइट टॉनिक लिया यार उदर देखने हो यह उदर एंकी बसा गई है क्या हुआ है इस्थी तरह दसवी में पास होंगे या मैंने तोट ले था है तो गलता नहीं है थीक है थीक है देखो पास पास हो जाओंगी अंतमा बाहर का मैटर ऐसी छोड़ दिया ना तो वह सोचे का हम लोग डर गए अभी उसके गावं में जाकर पूंगी बजा कर आते हैं वह क्या कर लेगा मैं देख लेता हूं समझाना ज्यादा पूंगी बजाएगा तो हम उसकी लूंगी उतार के पू ना दोटा फूल ले रही हो ह którego गणा तेरी दीदी के लिए में बड़ा पूल थीए टाय свое मैं तुम्हारे साथ कंफे लूंगी ये गाटा रूपना फिंटाई मतने बद्कें हम लगता है अड़िया लिव पहल गणगी हेलु हालो शेह पहले ही दो लोग पैठे है चल अंतम मा गाड़ी पीछे खींच रही है कई पंक्चुर हुए क्या देखना टायर में हवा तो फुल है जब से पैदा हुए हो तब से गाड़ी में ही घूम रहे हो गया है चलो जाओ कि आरे ये तो अकेला आरहा है चल चल जदी चल अरे ये समलके चल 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 च deven कर सकता हूं इस रास्ते में याग बड़ा पेढ़ तो है पुराना संथा है यह ना उसके बहल में उसके पुराना खणुर था नंए पता है उस तक छोड़ दोगे अरे उसमें कौन सी बड़ी बात है आओ ना लक्स आजा इसके पेंट कांटा चुप दिया है क्या यह कभी किसी लड़की को नहीं छोड़ता है अरे बच्चा चपल पहन कर घूम सकते हो ना एक काम करो तुम बैठकर इसे गोद में बिठा लो ना नहीं मैं नहीं आ रही सिर्फ यहीं आ रहा है क्यों तुम नहीं आ रही हूं नहीं चल उतर नीचे मैंने उत्रूंगा अब एक दिम का जापड़ी के बहुत बड़ा शारुखान बनता है क्या उसे उतार करमें इसे ले जाने के लिए आया था दूसरा कोई मिलेगा तो लेकर जाना च पंजर से की गददरी तो टायर हो गया पंजर अब दोस्त ले रहा है मसे यहें है आ हहे अ पंजर ऑपंजर ऑच तो चल है ंचआ का और से तो मैं वैसे साइकल से जाओंगी तीक है संभल कर जाना पापा वुक खरीदनी है पैसे दो ना रुको बेटा गाय को चारा खिला करके आता हूँ नहीं पापा मेरी सारी सहीलियां आती होंगी मैं उनी के साथ जाओंगी ठीक है यह अब यह गवर्मेंट की बस ना डोडा सिंग्री से अगर छोड़ेंगे ना तो हमारे बच्चे कॉलेज ठीक से आ जा सकेंगे पता है सूरिया और विद्या का कब से चक्कर चल रहा है हां मैंने खुद अपनी आखों से देखा है सच में वैसे मुझे तो पता ही था लेकिन देख हम नाम के लिए गवर्मेंट कॉलेज है कि के लिए पैसा माँबेट कॉलेज भी तो पैसे लेते हैं अरे कोई बाइक से आ रहा है जल्दी आ जल्दी आ जल्दी कर अरे रुको रुको आ रही हूं आरे वो डाटेगा जल्दी आ जा ना रुको ना दो मिनिट अरे नेत्रा जल्दी आ जल्दी आ जा क्या कर रही है है यहां कर रही हो है क्या चल रहा है यह नगाँ सिर्फ आज έχπα हमने कुछ नी चुराया देख लो इसी नी चुराया है चुराएगी चुराएगी तेरा क्या रहे है और तेरा तो इसने जो धान चुराया है उसकी सजा क्या है पता है कल से कॉलेज इसके जाना पड़ेगा कोई इसके साथ नहीं जाएगा अगर कोई गया ना तो उसकी चोटी काट कर चलो जाओ अरे जाओ ना चलो निकलो यहां से आर्थी यूरी यह लक्स वह तू ही है ना उस दिन गाड़ी को रुका कर बच्चे को बिठाना चाहती थी आपने आपको बहुत ज्यादा पुण्ने की देवी समझती हो गया तेरा गाओ कौंसा है चिकर सिंक रहे है क्या हातो नाम क्या है लग को नेतरा वती सब मुझे नेत्रा नेत्रा खहके बुलाते तेरे बाप का नाम क्या है बोराइबो रहां क्या करते हैं वह ओ अभी समझ गया तूसी तरह दान चुरा-चुरा कर तेरे बाप को देती है और वह पूरे गाओं में अच्छे दुग से दुल के दूए तो द कल से बड़ा दिब लेके राना अरे देख यह भी आपन का खेत भी अपना खेत है तो जित्ना चाहिए उतना ले सकती है तैंक्स लेकिन एक कंडिशन है कैसी कंडिशन तो मेरे से शादी करेंगी डर लग रहा है ना तुझे तो चल्दी बोल शादी करेगी या नहीं तो चल्दी बोल शादी करेगी क्या कर रहे हो अरे कुछ नहीं उस लड़की का पैन गिर गया था तो उसे ढूड़ने में मदद कर रहा था तुझा क्या सामचार रहे यार सुबह सुबह 90 लेकर के पता नहीं क्या खास है यार तुभी अगले हफ्ते क्रिकेट मैच है बच्चे लोग बैट मांग रहे हैं अरे छोड़ना यार वो बच्चे कितनी बार बैट मांगते रहते हैं उनको की काम दंदा है क्या यह कौन से लोरी आरी है यार अरे वो वो कोबर के लोजी ऐ है अपने गांग के सोसाइटी न को बना रहा हुआ है अरे राजेश को कावरी मिप्डल् स्कुल के पस्या काम है जब देखो वहिं मत पास गुमता लगाता है अब यह कौन सा प्लान बना रहा है यह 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 बहुत रहे और इस पर क्यों चब्वा रहे क्या कर रहे गाए इसका 500 रुपय तो जरूर मिलेगा वो बच्चा पार्टी बैट मांग रही थी बच्चे मांगते हैं तो बच्चों को देने का रही है अब मैं बताता हूं तुम्हें मैं पंचायत में जाके गांवालों को नहीं करवाए ना तो मेरा नम भी परमिश्वर नहीं है दिखा जाओ तुम्हें पूरे गांव के सामें तुम लोगों ने हंगांगा करकर मेरी इ՞ज़त उतार दी सी न तो आब देखो उन्हीं गांवालों के सामने मैं तिब्लों की कि मैं पर्मेश्वर को ने मुझे ऑफ परमीशव को इन्साफ और इसे रख लो क्या मामा इतनी बाते और मेरी बीवी तो बहुत अच्छे से रहें जगडा क्यों करेंगे अरे मामा मिया भी वी वे जगडा होते रहता है उसमें इसमें तो बात करने की क्या ज़र होता है अपने परमेशवर ने जहर पी लिया है यार रहे जुनतो अभी तु एक काम कर सीधे गाउं में चला चार लोगों को इखट्थ और अ अपने परमेशवर ने फिञांड़ी और में यह जहिंद लिए उस सब्हुत है क्या संवी पंचायट पिल ने जहर पी लिया है मुनिया तुम्हें पता है क्या अपना परमेश्वर है ना अपना पंचायत का उसने जहर पी लिए तो कली उसे मिला था तो ठीक ठाक था आप थीक हुआ तो हम जानते ना परमेश्वर मुझे पता चला है इसलिए मैं उन्हें देखने हॉस्पिटल जा रहा हूं अभी तु इधर आ मुड़ापय में अपने काम पे ध्यान रखने की बजाए जबान लड़कों से तू पंगा लेगा तो क्या होगा यह तुझे अभी बताता हूं यह ले और ले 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 चल्मुखो यह क्या कर लिया इनोंने क्या कर लिया अरे उसके पती ने जहर पिलिया है यहां नर्ज जयलक्ष में थी ना वो का गई वो काम चोड़का चली गई है तुम्हारा गाओ कौन से है अरना कुलम है अपना फोन नमर दो ना है अरे कहा है मेरे पती कहा है मुझे एक बार उंसे मिला दो है भगवान नहीं मेरे पती को बचाने तुम्हें वहां भेजा था तुम्हारा मंगा सूत्र बचाना अपन का फर्ज है तुम्हारा नहीं होते तो मेरा पती अब तक गुजर जाता था तुम रहो मत मामी ऐसे मुझे बहुत दर्द होता है मैं पास पैसे नहीं थे नहीं तो बहुत कुछ करना चाहता था पैसे कितने खर्च उने दू लेकिन मेरे बड़ा अच्छ लोग पैसों के फिकार मत करो सिर्फ किता भी खर्चाओ जैसे मूं से बोल रही हो कुछ निकाल भी था मेरे पटी से बढ़कर पैसा है क्या यह लो रहा है तुम्हें देख करके मुझे बहुत दूख होता है तुम अपने पती को बचाने के लिए सब कुछ कर रही हो लेकिन वह तुम्हारे करेक्टर के उपर मैं किड़े पड़े है भगवान मुझ पर डाउट कर रहा है इसे क्यूं बचाया तुने इसकी जुमान को जला दो इसकी आंखे फोड़ दो मर तू जल्दी जाकर कहीं मर जा मैं वैसे नहीं हूं यह तू क्या बोल गया रहे हमारी मामी तो शक कैसे किया तुमने मामा जहर पीकर देखो कैसे सो रहा है तो लड़कियों को पैदा करने के बाद लड़ी रासकल तुझार पीने चला है शरम नहीं आती शरम लियास नहीं है तुझे मान सब मान सब खा गया कर मुहें कि तो मेरे पती महां दुबई में इतनी मेहनद करते हैं और तुम लों यहां तुम पीने बेटेंगे तो उसमें मिलाने को कुछ भी नहीं तेरे पास पैसे नहीं है तेरे पास कभी पैसे रहते हैं क्या चलो वह भगवानी रास्ता दिखाएगा चलो बहां आपको खेत में ट्राक यार घर में सिर्फ औरते हैं वो लोग कहां कहां घुमेंगी तू माइकल को बता दे ना वो कुछ न कुछ कर देगा ऐसा है ठीक है दो जोड़ी के बदले चार जोड़ी बैल आ जाएंगे जा 200 रुपए 200 रुपए 200 रुपए ऐसा मूँ बनाएंगी तो नहीं चलेगा मुझे अब पैसे तो दे रही हूं लेकर कल सुबा पक्का काम करना होगा सबरे दोनों माँ बेटी मिलकर नाटक कर रही थी पैसे नहीं बोल रही ती अभी कहां से आ गया यह हरे-हरे नोट काम करवाना है तुझे काम रुक करवाता हूं तेरा काम भाया उस पैसे इसे मेरे लिए यह जो बैल जा रहे हैं मार्केट में जा रहे हैं क्या कल बुद्वार है ना वहीं जा रहे हैं वह अपनी भेहन भी बैल मांग रही थी तो रात को दो जोड़ी चुरा के अपने खेत का काम करवाएं पुलिस टेशन जाना चाहते हो क्या अरे लेकिन मैं तेरे साथ नहीं आऊ मैं लाश की तरह गिरा हुआ है अब उटना चलना डर दिख रहा है जैसे बोला था वैजी कर रही है बड़ी अच्छी लड़की है चोटी बज गई उसकी कोई भी डरना मत सब लोगों ने काम किया है तो उसका पैसा मिलेगा मिलेगा दोपेर को खाना मिलेगा रात को पीने लग रहा है और बैल भी अपनी है माधा यहां क्या कर रहे हो और बैलों को तो मार्केट में लेके जाने वाले तो फिर वो बैल वह भी हमारी है अच्छा माधा तुझा साइड में रुक माधा और बैल दोनों को छोड़ दूँगा एक बार शादी करूंगी बोलना मैं ऐसा मेरे बाप कर रहे ना हुआ का रहिब मेरे नाम कर दोंकी है तुमपी मेरे नौकरी खा जाओगी रानी ए रानी क्या है मां जल्दी आना पास्बूक और बैग लेकर आ हां आती हूं रानी जल्दी आजा पापा ने पैसे भेजने को कहा था अभी तक खुल कर नहीं देखा बस आ गई है चल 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 बहुत बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है कि ये लिए उसे जाकर देदि ते लो भाया आपके खर्चे के लिए रख लो मांगने से कभी देते नहीं है आज मांगने से पहली पैसे यह लगता है आज बापने पैसे भेजें हैं कि पत्तर फैंक कितने पैसे बेजे या बेटी का जाने का स्टाइल देखकर मुझे पता था कि बापने पैसे नहीं क्यों यह घर बनाना है फेटी का काम करना है यह राणि वेचारी पड़ रही है और मैं भी तो अपने एज्यूकेशन के लिए पैसे मांग रहा हूँ चलो ठीक है ना मेरा ना तुम्हारा दस हजार रुपए के तीन हिस्से करो ठीक है ना अरे बस रुकवाता हूं जल्दी आओ ये भी ना दस हजार के तीन हिस्से करने को कहा है पूरे तो नहीं मांगे ना बजगे चल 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 अरे ने मेरी बुक गर गई आरे चल ठीक है ना टीचर को बता देंगी तुझे क्या एटार तो मुझे पड़ेगी ना कि यादेना मैंने क्या बोला था वो अकेली जानी चाहिए उसके साथ कोई सहली नहीं होनी चाहिए भूल गई क्या चल जाओ नहीं ऐसी बात नहीं है उसकी बुक ना पानी में गिर गई हमने कहा छोड़ दे पर सुन नहीं रही ओ अच्छा तो यह मैटर है क्या अरे तो पह जितना पूछा है उतना ही जवाब देनेगा तेरे क्लास में कितने लोग हैं सब मिला कर पैतालीस है तो तू एक काम कर तुमारी मैडम स्टूडेंट्स अपना अपना नोट बुक लाओ कहते ही तुम पहले अपना नोट बुक वहां ले जाकर रख देना फिर उसके ऊपर रख देंगे तो तेरी नोट बुक लास्ट होई कि नहीं वैसे भी तेरी टीचर एक दिन में पैतालीस लोगों की नोट बुक तो करेक्शन नहीं कर पाएगी बाकी का अपने घर लेगे जाएगी उसके बाद तो आराम से अपनी घर चली जाए राद भर लिखती रहे और तो अच्छा है लेकिन बस एक ही रात में मैं इतना सारा कैसे लिख पाऊंगी अरे तेरी मा को बोलकर कॉफी टी बनवाले और रात बर लिखती बैट लेकिन मुझे रात के दस बचते ही नीद आने लगती है ना अरे वह तुम लोग क्यों आस रही हो है बात सुन एक दिन न मैं तरे को बड़ा टिफिंबोक्स लाने के लिए बोला था या तो सच है लेकिन यह दो डो टिफिन बॉक्स इस चालते है रहे जलते हो मैं साथ में नहीं जाना पता है नड़ जाओ ठीक चलो चलते हैं से अब बस आज के दिन में उनके साथ जा सकती हूं हस्ते हस्ते उससे एक बार पूछ लिया तो उसने मझे छोड़ दिया कि इतने दिनों तक मैं शादी कर ले शादी कर ले मजाक में बोलता था लेकिन अब ऐसा लगता है कि शादी करनी ये तो तेरे से करनी है कि अब है क्या हो गया तुझे कहां खो गया भाई गुली गुली थोड़ा सा मुझे भी दो ना यह सेंग खाने से तबियत खरब होती है पता नहीं यह देना है बोलना बहाने क्यों बना रहा है और पंचयती आ रहा है- दिखाता हूं- मैं बना रूको हम लोग चोर नहीं है उस दिन गलती से चोरी ली थी अरे मामा शौड़ी जर्वा तुम्हारी बात सुनके मैं इस बार पलटने वाला बिल्कुल भी नहीं हूं देख लेना मैं क्या करता हूं किसी को नहीं छोड़ूगा मैं नहीं चाहिए अंदर जाकर आने के बात बताता हूं मैं तुझे तो कर रहा है मैंने जहर पिया था तुमने देखा था क्या देखो मैं जितना पूछ रहा हूं तुम सिर्फ उत्रा ही जवाब दो ज्यादा बोलने की जरूत नहीं है अरे मूली और उसके फ्रेंड्स रोड़ पर आ रहे थे तो रोड़ पर उन्हें गोबर की एक गिरीवी ठैली म चुपचाप कुछ प्लैन मना रहे हैं इनको पताना चले कि यहां से चुपचाप क्यों परमेश्वर सुनाएं तुम्हारे और तुम्हारी बीवी के बीच में बहुत जगड़ा हो रहे हैं आज तक मैंने मेरे बीवी को कभी हाथ दी नहीं लगाया यह तो हम सब को पताई ह मैंने तुमसे कितनी बार का है मामा मियां बीवी का जगड़ा मामोली है जल्द बाजी में कोई फैसला नहीं कर दो कौन सा फैसला पताई है तो अरे तुम लोग यहां बात करते हुए कड़े और अपने परमेश्वर ने बीवी के साथ जगड़ा करके मासी लगा लिए अरे अब अपनी किताबों को कुम कुम लगा रही है इसके किताबों को भी लगा क्या माइन वह करके किताब को तीलक लगा रही है बात क्या है आज इतने अच्छे से बात कर रहे हो कोई काम करवाना है क्या अरे तुने पेंसिल मांगी थी ना यह देख दो लेकर आया हूं वो भी रबर वाली यह देख लकडी की स्केल प्लास्टिक स्केल यह सब मेरे लिए लाए हो जोमेट्री बॉक्स परिक्षा का पैड यह देख यह क्या बहुता बड़े लोग क्या पैदाइशी ही बड़े हो गए हैं क्या अरे वो तो ऐसी दो लाइन चार लाइन लिखने के बाद ही बड़े हुए हैं अगर तुझे भी बड़ा बनना है तो इसमें लिखना है बहना यह क्या बहिया यह तो फर्स्ट यर की नोट बुक है बहना जैसा इस नोट बुक में लिखा है ना वैसा ही देखकर इस नोट बुक में लिख दे ऐसा क्यूं अरे ऐसी लिख देना लेकन क्यूं अरे लिख कर देना बहना शोना है ना तु शोना इतना मसका इसलिए लगा रहे और बाद में पगली पगली बोल के टपली बजाओगे कसम खाकर बोलता हूं आज के बाद नहीं मारूंगा लिखकर दे ना मेरी शोना तो मैं लिखकर दे दूंगी अरे मेरी शोना लिखकर देना हम और वर्क आट होगया अरे चल उट जाना आप बोलते नहीं मारूंगा तो क्यों मारे ओ चारी तो पेज बचे हैं लिख दे लिख दे लिख दे लिख दे होशा रहे ना तु बहुत होशा रहे होशा रहे नमस्ति पागवर्तिен मा तुम क्या है तुम क्या लिख रहा हैं बहुत हुँ हम् कुछ ने लिखकर देख रहा हूं बनाा कर देख हरा हुं दिमाग खप के देख रहु है लेकिन कोई जमीivesseAy ही रहा है अरे तु लिखना भैना तू लिख हाँ फिर सीधे जाएंगे अरे वो तो यहीं पर बैठा है तुम लोग जाओ मैं बात में आती हूं उसरे देख लिया तो मुसीबत हो जाएगी ठीक है चलो तुम्हारी बात सुनकर दूसरी नोट बुक मैडम के पास रख दी लेकिन मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी गैरंटी आज मैडम से बहुत डाट पड़ेगी पूरी रात में लिखती रही फिर बीस पेजी लिख पाई हम यह कौन सी नोट बुक है अंदर देख पता चलेगा इसमें तो मेरा नाम लिखा है यह मेरे लिए तेरे लिए डाइग्राम भी बनाया है किस ने लिखा यह सब मैंने एसे क्यों देख रही है राद बर बैठ कर अपने आथों से लिखा है मैने तुने बोला था ना कि यह दस बचे तक तू सो जाती है मुझे पता तक गैरंटी इसे तू लिख नहीं पाएगी एक तो मैंने आइडिया दिया है और तुझे मैडम से सुनना ना पड़े इसलिए राद भर बैठ कर मैंने एक एक लाइन लिख के दिये थैंक्स अब लोग कैसे हो हुम सब ठीक है वो कैसे हैं वह क्या है जी आप से शादी करने के बाद वह बहुत खुश है हम लोग एक ही कंपनी काम करते हैं एक ही रूमने रहते हैं उसने कहा है मार्च में आओंगा अ नो उसने कहा था कि जाते समय हमारे बेटे के लिए लैपटॉप ले कर जाना लेकिन आते वक्त मेरी उससे मुलाकात नहीं हुई लोटा थोड़ा तेड़ा है इसलिए देख रहे हो हमारे घर में कोई पीचीज ठीक नहीं है सब तूटी पूटी है इतना पैसा भेशता है वो उसके बाद भी घर की हालत ठीक नहीं लग रही है वो क्या है ना घर बनाने के पैसे से ही तो भाहिया ने अपनी बाइक खरी है इ भाहिया ने हाथ में इतली और मा से पुछा पैसे दो गिया नहीं और मा ने तुरंत पैसे निकाल के दे दिये इसलिए भाहिया ने टीवी को छोड़ी है अच्छा ठीक है इस वक्त वह कहां है वह कंप्यूटर क्लास यह तो रहे भाहिया इसे बरतन पर नाम लिखवाने के ले कहा था इसलिए वह लेकर जा रहा है यह तो इसे बेचेगा या गिर भी रखेगा मैं नहीं जानता मुझे अर्जेंटली 500 रुपया चाहिए वह लेकर मैं जहां पर हमेशा पत्ते खिलता हूं ना वहां पर आजाना ने तो आपन जहां पर वाइन शॉप में बैठता है आपको तो जानते ही है ना इसकी ग्रह दश्या सही नहीं है यह जेश्ट आश्यार जाने के बाद श्रावन आने पर वो टॉप पर रहेगा ऐसा मुझे जोतिशी ने कहा है आप देखना यह जरूर टॉप पर आएगा होल्ड़ान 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 क्या है यह कौन सी नोट्बुक है देख ले गूली एंसी 37 यह कौन सी जोड़ी है अरे जोड़ी होगी ना पूरी नाइट बैटकर लिखी है और तू बोलती है कि जोड़ी नहीं होगी कमाल होगी यार इधर ला यह देख यह हो गया ने यह दीरगह इसको लगा त तो यह हो गया पूरा नेत्रा बन गया सुपमे ना य है दोब गहता है हम दोनों के बीच में मेरा इस इसे चली जारही है यह समझ रही है और तेरे से सच में प्यार करता हूं तो देखम कशा करने एससा बोलने कि त कि तुम मुझसे शादी करेगी करेगी हाँ यहां गौड़ा जी कौन है ओ गौड़ा जी कौन है पहचाना नहीं अरे मैं धान खरीदने के लिए हूं अच्छा आई आई यह बैठ कर बात करते हैं आई यह बताईये कैसा धान चाहिए गूली एंसी थर्टी सेवन नाम का एक धान आया है मुझे पता चला वो यहां पर आया है इसलिए मैं यहां लेनी के लिए आगिया मेरे पास आई आर ट्वेंटी है एम आर एक सो बतिस है सी यार एक जीरो जीरो नौ है यह गूली एंसी थ पता नहीं है कल मिलते है इतना धान बेचते हो फिर भी है यह यह कौन सा है आयार ट्वेंटी आयार ट्वेंटी जोड़ा जी अगर वो आ जाए ना तो हमारे लिए निकाल कर रखना आगे भविश्य में बहुत काम आएगा बेटी धरा गूली एंसी थर्टी सेवन ऐसा अधाया अरे बेटी गूली एंसी थर्टी सेवन ऐसा कोई धान है क्या तुम्हें पता है कि नहीं नहीं पता पापा आचा तुम जाओ देखो मेरी बेटी को भी नहीं पता लगता है किसी ने आपको गलत बोला है आप दो तीन जगे पूछ दो मैं भी पूछ कर देखता हू तुम्हारे ही खेती का यार तुम्हें नहीं पता ससूर जी आप चलता हो गोड़ा जी अरे बहुत प्यास लगी है थोड़ा सा पानी तो पिलवाओ बेटी जरा इसे पानी पिला दो पूरी रात बैट कर लिखता रहा अगर सुभा तक तुने नहीं बताया ना तो उसके बाद मैं सब को बता दूंगा अ कि लफंगा कि अरे सुनो जरा इधारा बूलिये कौड़ा जी कौन से गाउं के हो तुम डोड़ा सिंख रहे अरे भाई मार्केट में गय हुए मेरे बैलों को पूरी रात काम करवाया था अरे क्या कहे रहो गाउडा जी आपके बैलों को किसी ने मार्केट से चुरा लिया था हां वही तो मैं बोल रहा हूं जिम्मेदारी नहीं है कमीनों में, वो तो हमारे गाउं का नाम बदनाम कर रहे हैं इतनी छोटी उम्र में अपनी जिम्मेदारी से एक नया धान माँगने आए हो तुम मगर आपके गाउं में कोई कमीना ऐसा करेगा अगर हमें पता चल जाता ना तो कानी कुछ अलग होती है अच्छा सुनो सुनो जरा इधर आओ क्या हुआ अपने बैलों से सारी रात किसने काम कराया था जरा बताओ यह उसी गाउं का है इनको बताओ यह कुछ मदद करेंगे हमारी बताओ अब पकड़ा जाएगा तो तो कौ तुझे मैंने पिलाया है खाना खिलाया तो उसका थोड़ा सा ध्यांद रख और मेरे बारे में कुछ बोल मत चुक्चाप रहने का एक तम समझ गया ना अरे डर्मत अरे पूछ रहा है ना बता दे ना यह तो वह यह ना मेरे जैसा ही दिखता है ना अब मुझे पता चल गय अरे तुझे मैंने नहीं बताने के लिए लेकिन तो सीधे सीधे भंडा फोड़ दिया तोड़के गरम पानी में फैक दूंगा तुझे समझ गया ना अब ही अपना मूँ बंद राख समझा आ गड़ा जी चलता हूं मैं अपना मूँ बंद राख कुछ भी कर नहीं बचेग सजा तो मिलेगी है अरे यह क्या है मुझे कुछ नहीं पता है वो क्या है ना एंसी 37 नया धान आ रहा है लगता है यह उसी का प्रिचार किया हुआ है इन दोनों को मिला कर फसल पैदा करोगे तो बहुत अच्छी फसल होगी यहां जहां पर मैंने लिख के रखा है वा वा पर तुन्हें पढ़तो लिया ना शाम तक कई टाइम है क्या हुा है उसे थे मैने पूछ पर कुछ बता ही नहीं रही मुझे टीचार नहीं है टीचर नहीं बनना है यहीं रट चारेए क्या प्रॉब्लम है तुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है फिट मास्टर ने कुछ कहा क्या तंख्वा कम है यह सोच रही हो क्या तुझे हम क्या कमाने के लिए भेज रहे हैं ऐसा कुछ भी नहीं है तो फिर क्या है बैठो बैठो इधर आओ नाम क्या है तुम्हारा मंदिरा तुम सतीष ठीचर को जानती हो नहीं जानती हूं सर जाओ उन्हें लेकर आओ सुनिए कोन है आप और क्लास रूम में क्या कर रहे हैं मैं स्टीश प्र क्लास टीचर हूं पहल西 डीचे करके बात कर क्या गुंडगर्दी है यह कहा ना हात नीचे कर पोलीस को इनल फॉम कर दूंगा हाथ नीचे करके बात कर बोला ना स्वामी शर्णम स्वामी शर्णम तू पुलिस को फोन क्यूं लगाएगा मैंने लगा दिया है बात कर बात कर नोश्का सर पता ही कौन है कौन है यह आदमी खतरनाक है इसे कुछ भी भूल कर यहां से बिजवाद हो आप मालती के सास के बेटे हैं मालती तो हमारी बेटी की तरह है सर आप यहां पर क्यूं आएं सर सतीश के फ्रेंड राजेश को हम समझाएंगे ना सर आप जाएए आप ज तू क्या करेगा कैसे करेगा यह मैं नहीं जानता हूं लेकिन कल से वो लड़का एस्कूल के सामने नहीं दिखना चाहिए अगर दिखा तो तू नहीं दिखाई देगा आप जिंता मत किजिए आज के बाद वह नहीं आएगा बचे आप लोग पढ़ाई कीजिए पढ़ाई जाओ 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 रात को पूरा नाम लिख दूंगा अरे उसने कहा कि रात को पूरा नाम लिख देगा अगर लिख दिया तो मेरा क्या होगा अरे चुपचाप सोजाओ ना क्या कर रहे हो अरे चुपचाप सोजाओ ना क्या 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 है यह क्या यह इसके साथ क्यू जा रही है हुचाप अच्छा लिए रुग्जा तुमेरे बारे में तो जानती है ना वह क्या तेरा अपने गुंड़ा लाकर मुझे धमकाएगी मैं किसी गुंड़े को लेकर क्यों आउंगी वो तो मेरे भाईया है भाईया है तो उससे मेरा जमता नहीं है सब जगा नाम लिखने वाले थे कहीं नहीं लिखे लिखने वाला था लेकिन सोचा जवान लड़की या पढ़ाई करती है शादी करूंगी ऐसा कब बोलेगी वह तो मैं कभी नहीं कहूंगी कि अग्या है कि सीधे करूंगी मली वली मैदान में मैच हो रहा है चलना हम भी खेलते हैं जा बैपागल मेरे पास पीने का पैसा नहीं है तो उसकी विवस्ता कैसे करूँ यह सोच रहा हूं और हम क्रिकेट मैच करवा रहे हैं यह बोल के पीने का इंतिजाम कर अरे यार क्या चाहिए सर इस भाई को क्या चाहिए बोल दो नमस्ते अपने शहर में बड़ा क्रिकर का मैच होने जा रहा उसके लिए चंदा चाहिए यह क्या बाद में रसीद ले कर किया जाते हो चाकू के बदले इस बार रसीद लें चुपचा पैसा निकालो भाई आपकी परेशानी क्या है एक किस रुपए देता हूं ए तेरे बाजू की दुकान वाले ने दो सो एक रुपए दिये हैं और तू कहता है इतनी बड़ी दुकान का मालिकों के किस रुपए देगा अरे अच्छे काम के लिए मांग रहे हैं खुशी-खुशी से दे दो क्यों भाई का दिल छोटा है समझ रहे हो क्या अरे भाई तुम दे दो दे दो ना यार ठीक है क्या वन लिख लो ना झाल बाई क्रिकेट के नाम पर पैसा वसुल करते हो नहीं आपने को नहीं जमते हैं इस बार कबड़ी के नाम से वसुल करेंगे क्या हुआ रोता क्यों अरे रोता क्यों या यह एक से लाब कर दो यार ऐसा है तो रोना ही ठीक है प्यार करने वाले हमेशा इसी तरह से रोते हैं बता वो लड़की कोन है अपनी प्रियंकाची स्कूल में ना उसकी स्कूल टीचर से इसे प्यार होगे यह कौन है तुझा दूसरा नहीं मिला गया अरे उन लोगों के साथ अपनी जमती नहीं है वह लड़की दूसरे प्यार कर दिया उसकी तरफ से कुछ नहीं है यार यही लाब आके ना का सब कुछ मिला रहा है थू लोपार यह शैलिंस शैलिंस देख यार तूस लड़की से प्यार करता है मां की कसम खा की सच्चा प्यार करता है त्स्देशा runt छोड़ा इस आप अपन की यार के लिए कुछ भी करने को तयार हो उस लड़की में भगा ले जाकर तेरे साहरे सशाद हो क्या तयार हो क्या हुआ समझाओंगा तो समझेगा नहीं समझ लिया गया एक बार मैं समझ में नहीं आता तिरको एक बार समझ कर देख तो ले समझने बैटूंगा समझ से बाहर हो जाएगी चलो निकलो यहां से काट करें यहार अभी तक है तो मत रौने इसको उटाओ यार तरीदा स्कूल टीचर के पास ले चलते हैं अरे संडे मेरे हैं चलो चलो शिदा उसके घर चलते चिकर सिंक रिच चले आरे चलो टैक्सी मांगा कर चलते हैं मैं देख लूँगा ना तक नहीं जाएगी पैसे भी नहीं है कौन है आपर बिछले आदे घंटे से ऐसी बैठाव फोकेट पे नहीं पी रहा जल्दी चेखना लाओ तुमको पैसे चाहिए ना ठीक है मैं इंतिजाम करता हो तुम लग तयार रहेंगे अंधिजाम कर गया नमस्ते इतनी देर तक कहा था सॉरी भाई क्या चाहिए आपको एक चिकन फ्राइए एक माटन फ्राइए पानी की मोतल दो ग्लास जल्दी लेकर आओ ठीक है पैसा भाई ठीक है येलो आओ ठीक है लेकिन जल्दी लेकर आँ ये बाई के लिए चिकन फ्राइए बटन फ्राइए एक पिसलरी वाटर और तो ग्लास अबे टीक से पकड़ यार टीक से पकड़ क्या गर्रहे है तो मुझे आवाज देगा तू भूर रहा है न यह पारे आँ चोड़ना तू बताए यार्ड रहू आई लेवी यू तो मेरे यार राजा आज आज़ा आज़े ने बटेख आज़े अरे न अग्ली आज़े ने ल क्या गुली आज इतनी पी रखिये तुन्हें अरे तू रहा मया art चौट geschस्राइटनी करके यह वह बास करके यह वह सब को पता है समझा चल तू गाड़ी निकाल का है क्यों नहीं बताओं को तो गाड़ी नहीं लेकर जाएगा क्या अरे मेरी बास थुद्नी जल्दी गाड़ी का होणरश बन गया तू गाड़ी नहीं देगा तो यहां मुझे दूसरी गाड़ी मिलेगी नहीं क्या देखने का इस क्या यार गुली तू भी ना तेरे सामने हाथ जोडता हूं उपर क्या देखना क्या है इसे जरा दुकान में फेक करके आता हूं मैं अभी जाने दे आरे वह तुझे खोलना पड़ेगा उसको निकाल के डिक्की में भैक क्या कर रहा हिए जा है कर तो आतार था चाल मां चल बताता हूं और बुघाहर तु भी बैठ चल जाता है अपने जेंगां किषी दी प्यार हो गी है जब तुझसे पच्छती नहीं तो इतना पीटा क्यों है आजा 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 एकुली वही है एकुली कौन हो तो लाइक राव से खुद को क्या बॉडी बिल्डर समझता है काट के भेग दूंगा तुझे मेरे से पंगा मत लेना ख़दरनकाप्य हूं है चोड़ो मुझे जड़ो बचाओ एकुली बचाओ एकुली थी बात तुमानों और यह बलर रहा हूं है? मेरी बेटी को उठाकर ले जा रहे हैं कोई दा बच्छों क्या हुआ है ना अपनी मालती को क्या बोला ठीक से बोल वो लोग आकर यहां पर मालती को कार में किट्टैप करकर ले गए हैं किस तरफ कार का नमबर देखा क्या नहीं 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 देखा तुम लोग वहां पर पहुँचो मैं वहीं आता हूँ है है वह अमारा पीछा करते होंगे इसले चुप-चप तोल गेट की तरफ चलते हैं ए टोल गेट की तरफ लेचल हलो हमाई हलो क्या बात भाई मेरी होने वा रास्ते से तुम लोग उसे बंद कर दो फिक्र मत करो मैं देख लूँगा भाई अरे यार आज रात को राजेश और उसकी गर्फ्रेंड को पंपा उस पर छोड़ देते हैं बात में बेजेंगे तो भी नहीं जाएगी क्यों पोच्छ क्यों हाँ वही अपना कल्चर वही अ यह तुछ चुपचा बैट टोल गेट के रास्ते से जाने के लिए मैं क्या पागल हूं दूसरा रास्ता कहा से अब दूसरा रास्ता नहीं होगा लेकिन दूसरा आइडिया अरे यार गाड़ी में हम लोगों ने माइक सेट करके रखाया ना डिकी में रखाना माने भाई यह बाए गाड़ी को रिवाइस कर आने वाले रास्ते से चलते हैं माइक को उपर क्यों सेट कर दिया भाई अबे बेकार में माइक गाड़ी पर बांधने के लिए मैं क्या पागल दिखता हूं कोई मर गया ऐसा अनॉंस करके चलते हैं और गया ब्यूटिफुल आइडिया यार लेकिन कौन मर गया क्या कहेंगे हर कौन है अपना पंचात कप परमीश्वार अगे भी नहीं पीछे भी नहीं वी नई नीचे भी आणागालिया बनांस करता हूं महिलाओं और मेरी प्यारी और लड़कियां मर्द लोगों को नहीं बता रहा हूं तो बुडा मत मानियेगा, चीक है? यह पंचात परमेश्वर की मौत का प्रचार है, कोई भी भूलियेगा नहीं सबाइएगा, चिंकर सिंक्री में पैदा होकर, दोंडर सिंक्री में बढ़ा होकर, पंचात परमेश्वर आज चल बसा है, हम उनका प्रचार कर रहे हैं, सब लोग उनकी आत्मा की शांती के लिए आना, यह मेरा आप सबसे विंगती है, जरू आना, तुम लोग तो आ गए, वो लोग का है, स्यादा बखवास मत करो, जोड़ने के बाद या, इतने लोग क्या कर रहे हैं, कब से इंसार करे हैं, कार कोई नहीं आई, हम उसी रास्ते से आ रहे हैं, शाहिए दूसरे रास्ते से घाए होंगे, दूसरा रास्ता का है, कहां से जाएगे, वो लोग कहां चले गए, मतलब मायक में अनाौंस करने वाले वोही लोग थे, ए चलो रहे हैं, चलो, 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 जोडोडते हैं, महान लोग, तो बहुत ही दुख की बात है, हैंडी हेवास, चान भी, शु क्या अरे तुम मर गए हो ऐसा कोई माइक में बोल रहा है ये क्या बोल रहे हो तुम कान खोल कर ठीक से सुनो मैं चुप रहा तो इन्होंने मुझे मारा घूचीज कर दी हाँ आप हार पी प्याना देंगे आला एक लोग तुम लोगों ने मुझे कित्रा परिशान किया आज की बाद में तुम्हारे इस गाउं में कदम तक नहीं रखूंगा करें कि अरे क्या हो रहा है अरे गारी हिल क्यों रही है लगता है पंचर हो गई है अब दूसरी स्टेफनी नहीं है गया मैं तुमसे बहुत प्यार करता अरे अब यहां बाटकर क्या कर रहा भाल नहीं तो काट डालेंगे तुझा साब भाग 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 अरे यार यह खेत में से कहां लेकर आ यह रोक अब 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 रुकता अरे रुकता अरे बोला तो रुकता क्यों नहीं है इस आप बुरा मत मानिये आप अपनी जगह पर पीछे बठे रही है मैं आगे बेटा रहूंगा मैं डिस्टब नहीं करूंगा अरे वह आनंदे ना उसको तो मैं टैक्सी स्टैंड पर ही ना काटके फैक दूंगा क्यों ऐसा क्या हुआ क्या हुआ अरे वह अपना राजेश है ना वो राजेश किसी टीचर लड़की से प्यार करता है हमारे पास आकर हमारी शादी करवा तो ऐसा बोल के रो रहा था अब हमने कितनों की मदद किये तो सोचा है इसकी भी मदद कर देते हैं यह सोचकर हम लोग उस लड़की को भगाने के लिए उसके घर के अंदर घुच गया तो लड़की शुरुआ से चिलाने लगी कुछ भी करके मैंने उसको उटा लिया अरे वह कमीना आनंद की गाड़ी सिध लगा नशा उदर गया फिर भी मुझे दूख हो रहा है है लाइफ में ना फर्स्ट टाइम ऐसा हो रहा है कि मेरा बनाय हुआ प्लान वहारा है फर्स्ट टाइम सब्सक्राइब पिदाजी पापा पता ले मेरी बैटी के साथ क्या होगा आजाएगी अरे हो देखो आगे तुम्हारी बेटी मालती ये क्या हो गया कौन थाकते करने गया था सासुमा यहां क्या कर रही है अगर ऐसा कुछ के तो लोगों का नाश हो जाएगा चलो अंदर आजा यहां पर एसी नो देखा उनकी हिम्मद हमारे गाउं में आके वो लफड़ा कर रहे हैं और तुम चूड़िया पेंगे तमाशा देखो तुम सब ने अपने गाउं के भगवान को उस गाउं में छोड़ हो गई उसके बाद देखा तो वो मूर्ती हमें नहर में मिली ऐसी बात पूरे गाउं में फैलने लगी कि फिर हम गए पूछने उन लोगों ने कहा हमारी है हमने कहा कि हमारी है समस्या बढ़ती गई तो एक दिन पास के गाउं का प्रेजडेंट आकर फैसला किया कि छे महीन गाउं में ए शे महीने इस गाउं मैं हम देखंगे एक दिन हम वहां गए तो वो कहने लगे कौन सा भगवान कैसा वाद किसे बो यहां बात कुछ और और आप कुछ और बोलरे है तो सब ये बात भूल गए हैं अब हमारे बच्चे उस गाउं के कॉलेज में पढ़ने के लिए जाते हैं अभी फिर से दोना गाउं के बीच ऐसा जगड़ा सही रहेगा क्या क्यूं मोलोक बड़े लोग है इसलिए ड़र रहे हो क्या आज छोटी गलती की है तो कल बड़ी गलती क सामने आं क्या यहां चल रहा है क्या उनके साथ क्या करना है परफाफ करो चलो जब स्याओ है म Swiss में वह मंता प्लेट ले ले कर गया थी वह वापस नहीं दे रही और यह क्यों हमेशा ऐसा ही करती है जब चाहिए तब चीजलिक लेकर आने का फैंट के जबीبل के दोना है तेरे पिताजी यह क्या जी अच्छानक आ गए कुछ खबरी नहीं दिया अपने अधर को ऐसे छोड़ दिया मैं पैसा बेजा उसका क्या किया इतनी मेंस से कमा कमा के पैसा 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 नहीं किया अगर आदा घंटे में तो मैं तेरे टुकड़ा कर दूगा मैं अधर देख हमें ऐसे ही चुप रहना है इनका घुसा नहीं ठंड़ा होने वाला मैं फासी लगाने का नाट करूंगी तू पूरे गांवालों को इकठा कर ले अरे उस दिन आप ही ने कहा था ना कि मेरा बेटा बर गया आरे आपके दि मेरा बेटा नहीं रहा तो मैं जी कर क्या करूंगी तुम दोनों अच्छे से रहो मैं जा रहे हूं मैं जान देने जा रहे हूं यहां किसी को मेरी परवाई नहीं है अरे अभी तक नहीं आया कोई अरे मैं मर जाओंगी तब तुम्हें शांती मिलेगी तुम लोग शांती से तुम्हारे दर्वाजा खोलो तुम्हारे तुम्हारे बटा क्या उसे देखकर तुभी बता क्या मैं चुम बैठा हुआ मैं तेरी मौत का खेल देखने के लिए दुबाई में यह साल तक मेहनत करके पैसे इसलिए कमाई थे यह देखने मिलेगा कौन सारीका आई है जब मैं दुबाई में था और वहां काम कर रहा था तो गावाले मुझे देखकर हमेशे कहते थे कि यह केरा ठाका का बाप है देखो जिर्फ कान से सुनाता है इसलिए छोड़ दिया अगर यहां आके देखा तो माहौल तो उससे कहीं ज्यादा कहीं ज्यादा खराब है यह सब वो जान बुझ कर नहीं कर रहा है जी उसकी ग्रहदशा ठीक नहीं है यह जेश जाने के बाद आशार जाने के बाद श्रावन आने पर वो हमेशा टॉप पर रहेगा ऐसा मुझे जोतिशे ने कहा है अगर हमने उसे कुछ कह दिया और उसने कुछ कर लिया तो क्या वाइदा होगा जी उस सुवरणा के बेटे का ऐसा ही हुआ था ना जी बापने कुछ कहा और जहर खा कर वो मर गया हम सब ये किसके लिए जमा कर रहे हैं जी उसी के लिए न आप देखना एक दिन वो टॉप पर आएगा दुबाई से आय हो ना मेरे लिए मालेश का तेल लेकर आय की नहीं क्या बुड़िया तू भी नित्रा रुको नित्राज रुको नित्राज मैं तुम्हें इतने प्यार सी बुला रहा हु溜 HELु कर दे बूबर नित्रा कूछ और ही होती देखो नित्रा मैं वह जानबुछकर नहीं किया नेत्रा, नेत्रा, नेत्रा के लिए एक अच्छा रिष्टा आया है, लड़का भी पहचान के परिवार वाला ही है, उस लड़के ने उसे कहीं पर तो देखा है, इसी लिए वो लड़का इसी लड़की के साथ शादी करने के लिए जिद पकड़ कर बैठा है, वैसे तेरी और माल्ती की शादी हो गई तो अभी अतनी जल्दी क्या है बड़े पिता जी ऐसा नहीं है बेटा माल्ती के मामले में फिर से उस लड़के ने अगर कुछ गढ़ बढ़ कर दी तो कौन वो मालती कौन है और मेरी क्या लगती है उसने ये जाने बीना हाथ लगा दिया वो मेरे बारे में अच्छी तरह जानता है इसलिए गाउं के अंदर कहीं छुपकर बैठा है अरे उसे तो उसके गाउं में ही घुसकर काट देता लेकिन उसके बाद मालती का नाम भी बदन कुमार कहां ऐसा क्या उसे छोड़ और आजा कहा न छोड़ दे उसे क्या हुआ मंदिर के पास अपने लोगों को गुली की बाइक नजर आई वहां जाकर उन्होंने देखा तो बाइक पर गुली का बाप था पूच रहे थे क्या करना था मैंने उन्हें छोड़ दने के कुछ भी करो कोई भी समस्य आये तो हम बात में देख लेंगे जल्दी आजा पेचने वाला खरीजने वाला है चल्दी काम खत्म करके चलते हैं सब तेरा इंदजार में बैठे हैं है आ रहा हूं चलिए बड़े पिता जी चलो के अगुद सब्य है और है यह सब क्या है यह किष्ट नहीं कि फ़िए के जैसरे कि अदिल्द से शीखो अब आपने काम से काम और मतलब से मतलब रखेंगा अपना केरेक्टर अपना कारेक्टर ठीक तब हो यहां तक पहूंचांशेدة देखता हूं वो लो क्या कर लेंगे मैंने भी काविरी का पानी पिया है तुम दोनों को मर जाना चाहिए अरे ऐसे क्यों चिला रहे हो क्या हुआ पता नहीं है क्या है पहले वह जगडा शुरू करते हैं तो हम लोग क्या कर सकते हैं पहले जवान लड़ते थे आज कल तो सारे बुजुर्ग भी लड़ने पे तुले हैं आप भी ऐसी बात करोगे तो कैसे चलेगा उन लड़कों को समझाना चाहिए न क्या समझाओ मैं मैं तो सिर्फ नाम का प्रेसिडेंट हूं मेरी बात कोई नहीं सुनता तुम पैसे भेजते हो और तुम्हारा बेटा लड़कों के साथ मज़े लूटता है जब देखो लड़कों के साथ आवार अगर्दी करता रहता है मेरी बात मानो तुम्हें उस पर लगाम कसनी चाहिए अच्छा यह बताओ वो मेरी वाली लंबी बॉटल लाया हूं क्या है कि पीच में क्यों डाल रहा है कोने से डालना पता नहीं गया तेरी मा कहा है एक तो रहुकाल भी पास आ रहा है आस पास में कोई और आप नजर नहीं आ रही है ऐसे में तुम पौदा लेकर आगे कहा है तेरी मा जो काम कर रहे हों लोगों के लिए खाना बनाने गई है अरे पेटिए रुको रुको रुक जाओ रहु काल शुरू होने से पहले चार पौधे लगाने चाहिए एसा शास्थ्रों में लिखा तो ऐसा करते हैं इ सोच बांद похizens और क्या इतना मैं नहीं सीखा चाल कोई बात नहीं ऐसे ही लगां के चली जाब मुझे पौधा लगाना नहीं आता है आपसे किस ने कहा हमारा भी खेथ है मुझे भी लगाना आता है एशी बात है क्या तो अच्छी बात है तो फिर चल आजा आजा चल चल हां चल अब हाथ दोले हाथ दोले अच्छे से हाथ दो पता है आपको इस साल आपके खेट में बहुत अच्छी धान होगेगी चलिए सो रुप निकाले यहां दिन बर काम करने वालों को भी हम 50 रुपए देते और तू तो सो मांग रही है भगवान के नाम पर मांग रही हूं मना नहीं करते चलिए दीजिए क्या बेटी भगवान का नाम लेकर हमें डरा रही है चल रुक देता हूं मुझे देने चाहिए थे उसको दे रहे हैं क्यों बोल बात नहीं करेंगी क्या करेंगा बुक देता नहीं करते नहीं करते हैं डरा रही है तो सो मांग रहे हैं पर रहे हैं क्यों बोल बात नहीं करते हैं अरे अरे सुनो सुनो बस करो मैं सब लोगों के लिए पूरी भाजी लाया हूं उसको खा के और चाय पीने के बाद काम करना आजाओ क्या भाई साफ उस तरफ कितनी अच्छी धानों की है वहां कोई खास खाट डाले थे क्या यह बात क्या है उसको लव भी और यह भी चाहिए ऐसे कौन से गलती की है उसने बताएए दोनों एक दूसरे से प्यार ही करते हैं ना जी तेर आपने बाहर रहकर ही यह घर बनाया है ना जी थोड़ी सी जमीन भी लिए उससे भी बाहर भीजिए वो भी कमाएगा वो दूबई में अगर वो दूबई चला गया ना तो दूबई के सारे अरब समंदर में डूपके वर जाएंगे दिमाग खराम मत कर जा जाके सामबर ले शावन आने में अभी सिर्फ एक ही हफ्ता बच्चा है जी तभी यह बाहर जाने की बात कर रहा है बेटा वो वीजा बना कर देंगे ना अब जा बोले तो पासपोर्ट नहीं लगता पूरा 2000 रुपया लगेगा उसके लिए यह बातों को घुमा फिरा के कहां पर आता है मु पैसे कहां रखे हैं अपने हाथ अटाना अरे अब खाना खाई यह नाम में कहां कुछ कर रहे हैं हाथ मत लगा यह गोपर की कमाई का पैसा नहीं इदर तर घूंग के पैसे नहीं है यह मंगल सुत्र गिरवी रखकर तू पासपोर्ट बनवा ले मेरी बात तो सुन अरे यह पूरे चार तोले की चीन है वह कहीं बहाँ जाके बेज देगा तो इतने प्यार से मैंने तिरली बनवाई थी और यह चीन तू उसे दे रही है वह नाचता है तो तुभी उसके साथ क्यों नाचती है अरे दीजे ना मैं गिनती हूँ तुझे दो हजार चाहिए ना यह पासपोर्ट बनवाले बेटा क्या हुआ फोटो ने घिचवानी है क्या इसे फोटो भी निकालने है यह ले सौ रुपे अब क्या चाहिए आने जाने के लिए पैसे नहीं चाहिए इसे जाकर भी आना है न यह लिए दोस्तों रख ले बस बस जल्दी पासपोर रफी जा रहा है या वाइन शॉब जा रहा है खैर चाहिए कुछ भी हो मेरा तो पैसा जाहिए रहाना हाच से आप छोड़िये आपको डाटे बीना ना खाना हजम ही नहीं होता मैं सामबर लाती हूँ नेत्रा रुको ना नेत्रा रुको ना नेत्रा वो लोफर कमिना दोनों प्यार करते हैं ऐसा मुझे जूट बोला था जाने तुम प्लीज बोल रहा हूं ना मैं नेत्रा तुम अंजाने में हो गया नेत्रा आज के बाद तुम्हारी कसम कहता हूं नेत्रा मैं तुम्हारी कस अब हो गया है ना आज के बाद मैं छुवँगा भी नहीं उसे सच कह रहा हूं नित्रा एक मिनुट रुका हूं बस एक मिनुट रुका हूं प्लीज एक मिनुट एक मिनुट आज अच्छा आज मेरा बर्थडेय है यह तुम्हें कैसे पता गए पता चल गया मुशे पर यह तो फॉरिंट्रेस्ट जैसी लग रही है मेरे पापा दुबए गए थे ना वहीं से लाए है यह देखो नया मोबैल दिलवाया है सिम कार्ट लेने के बाद तुम्हें नंबर देता हूं अच्छा यह सब तुम्हारे पापा तुम्हारी बहन के लि करां मां पापा यह द्रेस लाइं वह नहीं देख रही है मां क्या का एक माईना एक माईना को तुम्हें नहीं रे सकता हूं मैं अरे मेरे पास नया मोबाइल है State तुम्हें करूंगे क्या बात करती है तुछे फोन करना भी नहीं इसका मैं आए को ielenे कर जंगल में लें देखे- इस लेब टॉप का 15,000 से ज्यादा कर रहा है पहली बार कुछ काम कर रहा है अप हमेशा उसके बार में उल्टा ही सोचिए कुछ अच्छा में आप तो पैसा दो क्या अपने दुनिया में कभी इस तरह की मा देखी है इसे काने के लिए बढ़कान जाता है तु ऐसे घूली को लेकर जंगल गया गए जंगल गया घौली घॉली जोंट पहले जंगल में वह ड्रेस बैंग कर आऊंगी तो अजीब नहीं लगेगा हां कर गा गाव में कर देवी का मेला है नथ को अपन तुम भी वहां आजाना कल मिलते हैं तुम मुझसे मिलने आओगे ना हाथ यह बही यह कौन है तुम्हें काम करो गाय को वहां लिकर जाए अभी-अभी वहां पर बान कर आया हूं तुझे चुपा चुपी खेलना आता है क्या तो खेलें गया है पहले इसको यह बांधेंगे है चलो बच्छा आजाओ आजओ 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 बच्छा आजओ तुझे इस तरह से घुमा कर छोड़ देता हूं तुझे टूड़ना है गुम मत हो जाना अब मैं तूझे घुमींए गुम घुम घुम गुम घुम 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 जा ठुझे में ठुड़ना ठुझा है अ और अच्छा बहुत दिनों से मैं है तुमसे सवाल पूशना चाहती थी तुम्हारा नाम गूली किसे रखा था बेकार मेरा नाम गूली नहीं है जानती ही हो नुभी Сब्समेस जानती हो तो फिसने नंदी सभीस के पाइएन जो डोस रेट हैं उन्हों ने मझे गूली गुली मैं तुम्हें पता है क्या बलाऊंगी नंदीश अब तक तो यह घूम रहा है कहां चले गए अच्छा वो पानी दो तो कि वह अंडे वाला गाना तुम्हें पता है क्या आमलेट वह नहीं पानी को मुह में भरके अन्डा आने से पहले अन्ना आने से पहले मुर्गी निमुर्गे से पानी बर यह गाना है और गाना का तसम्य समय पानी अंदर भी नहीं जाना चाहिए और बहार नहीं आई नहीं था क्या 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 यह सब इसी लीग कर सकते हैं तो करके दिखाऊ आखिर में यही हाथ में मिलेगा क्या कुछ नहीं कुछ नहीं मुझे पता था मुझे पटा था नहीं नहीं पाएगा जदा प्कर लिया दी दी पकर लिया जा नीचे देख जा अरे विचा है अगर इसको साथ में लाओगी नो तो अच्छा नहीं होगा पहली बोल देता हूं लेकिन कर आने के बाद मुझे देना है अरे बहुत अच्छा खेला तू बचा तो जाना ना क्यों हमेशा मेरे पीछे-पीछे घुमता रहता है भाईया हो गया क्या अर्जन्ट कहां जाना है तेरेको और यहां पादी नमस्कर नहीं नहीं देखा कि कोई हंडा में पानी भर कर कुला करता है पाप से पापा ना न तो बहुत काम है पुरसत नहीं बोग कि तेरे बाप के आने के बाद हम लोग देख रहे हैं कि बैटा कितना काम करना नंदीशा मिस्टर नंदीशा आज के बाद मैं तुम्हें नंदीशा करके नहीं बुलाओंगी अंडे से बाहर आने के बाद अंडे से बाहर आने से पहले मुर्गी ने चुड़ाता पहले से चिकर सिंक्री वाले गुली से बहुत नाराज और इसे ढूंड रहे हैं अगर हम लोग सिल्क को देखने वहां जाएंगे ने तो बहुत मार खाएंगे एक गुली चलना यार प्रीज चलते हैं अरे नहीं यार गल्ती हमने किये तो हमारे वहां जाना ठीक नहीं है छोड़ दे यार प्रफ्लम होगा एक गुली चलना यार चलते हैं कौन की नीचे बजाऊंगा है चल चलेगा ना गुली अवे तेरी तुम हम चल रहे हैं यह क्या है नया कार्ट क्यों ले रहे हो पांट्सो की बाजी लगाई है इसलिए कार्ट चेंज कर रहा हूं फुआ थिक टेरे बापकी कशम तेरी कशम मेरी कशम आे खालका है तेरी माननाल movement में चल नहीं तो मत मान में हूं। इस आधो हूं क्यूंट व है वे कॐए को भूवू भाइया इस साल कौनसी जागा चटटाई डालनी है बोलो ए परेशान क्यों होता यह बताएगा ना तू चुप रहे हैं यहां नहीं वहां चलकर बैठेंगे ऐसे ठीक है अड़ावटेक वह नहीं जो चुरिदार पहन कर जारी है ना वह मेरी वाली है वह जहां बैठती है ना ठीक पीछे चटटाई डाल लगे और द्लाजन यहां से पूरा स्टेज नसर आएगा बहुत अच्छा दिख रहा है यह जो कौन है कई यहां से अच्छे से दिख रह ना हां देखो यहांसे फ्ला स्टेज दिख रहा है है हां हं एक क्यों हमारे पीछे पीछे आरहे हो दूख याए क्या हुआ दिदी कुछ नहीं होगा ना इक बच्चे हर समाल कर जवाब देख न आए चलो अच्छे से दिखी गाता वहां अरे आगे-आगे क्यों जा रही है शांती से बैठना अच्छे सिर्थ रहा है यहां से यह लोग क इंदिजार की घड़िया आप समाप दो गई है आपके सामने आ रही है स्वाफ प्रसुन दरी जवां को ने बहुत देखा है तू बंदर जाओ सिल्क को बाहर रहा है हमारे जान से खोशोकर पंचायट परमेश्वर जी ने हमें 500 रुपे का इनाम दिया है पंचायट लड़की को देने के लिए 500 रुपे चंदर से उधार लिए क्या आजा यह फिर मैं आपको दिखती हूं चल रहे तू चल मेरे साथ चल ना जल्दी ना वकील से मिला ना कोट गया यह तो सीधा डाइवोर्स दिला दिया अपना पैसा खर्च करके मेरा संसार बिगाड के तु अपना यार और सिल्की जोड़ी मस्त है यार नेत्रा वह लोग पी कर बोल रहे है तो यह हमें मार रहा है प्लीज मेरी बात सुनो नेत्रा क्या करूं अभी है हेलो वन फोर्थिरी गाड़ी आपकी है हां क्या हुआ बाइसाब उसी रास्ते से देवी की पालकी आ रही है जरा अपनी गाड़ी साइट कर लीजिए क्या भाई क्या ढूंड रहे हो कुछ नहीं भाई मैंने यहां गाड़ी रखे थी दिखाई नहीं दे रही है ऐसा तो नहीं कहीं और रखी थी और अभी तुम्हें याद नहीं आ रहा है नहीं भाई मैंने यहीं पर रखी थी अच्छा वो देखो वो गाड़ी तो नहीं है तो वहां कैसे चली गई तेरी इतनी हिम्मत कि तुने मेरे मंगेतर को हाथ लगाया और उसके बाद फिर दोबारा मेरे गाउं में भी आया मैं कुछ दिनों तक चुप बैठा रहा तो तेरे अंदर का डर निकल गया क्या हां अभी तुझे दिखाओंगा कि डर क्या होता है अभी देखेगा तू एई मारो इसे एई जोटा नहीं उसे एई जोटा नहीं उसे इजोटा इए जोटा नहीं टेखाओंगा जोटा आटा देखा नहीं तुझेआ एज़ा नहीं से इसे मेहन तुमने सुना क्या उस दिन मेले में क्या हुआ कुछ लड़के वहां आये और लड़की को छेड़ने लगे ऐसा मुझे गाव वालों ने बताया तुमने सुना क्या अरे तुम्हें पता नहीं क्या रात को मेले में नाचने वाली लड़की आई थी ना सिल्क पलक क्या ना कि काविया यहां में रोज आकर उसका इंतिजार करता हूं यह नेत्रा को पता नहीं है वो तो तुम्हारा चेहरा देखना भी पसंद नहीं करती अरे भाईया आपको इसन मैच देखने आना चाहिए था एक बॉल में दो अरण चाहिए थी लेकिन फिर मैंने ऐसे बॉलिंग की कि सीधा उसको बॉल्ट कर दिया अच्छा बॉल्ट बेटा इधर आ तो मुह इधर ला और इधर ला आप बहुत बड़ा क्रिकेटर है क्या तू चक्के पर चक्के मार रहा था है दूद पिकेस हो जाजा फिल्ड में आओ आपकी आख की गोटिया निकाल के बॉलिंग करूगा नमस्ते भाईया ए गुली तो इतना सीरियस क्यों है यार कुछ नहीं यार अरे तो फिर तेरा मुह क्यों लटका हुआ हुआ है भाई कुछ न पूरे गाउं में एंसी 37 लिखने का मन करता है अच्छा यह उस दुन इसने लिखकर दिखाया था ना उस दिन तू आया ही नहीं था अरे यार वह एंसी 37 है उसमें पूरा नाम लिख देना ठीक है पूरे गाउं को पता चलना चाहिए और उसके भाई को और उसके बाप को ज जाना नहीं, जाना नहीं, बोल रहा था धूखए नध्यकर कान की निचे का माार कर भलाता प्लक हाइँ चोड़ना तु आयार तू अ यार मनजु के खर पे कोई फंक्षन KYC है आ तू बहुत कर बाप और मामा के नाम का सिर्फ एक ही काड़ चपुआदा और उसके Eternal gum और आएगी तो हमारे खेट से होकरी आएगी ठीक है मैं वहाँ पर बात कर लूँगा बराबर क्यों रे सुबह से मैं जाने के लिए मना कर रही हूं और तु जित पकड़ कर बैठी है वह मेरी क्लास्मेट है मा मेरी फ्रेंड है साथ में पढ़ने वाले सब अब लोग आ रहे हैं गायत्री भी तुम्हारे साथ ही पढ़ती है ना वो क्यों नहीं जा रही उसे बुखार है न मा कौन सा बुखार तो क्या मैं आपसे जूट बोल रही हूं तो ठीक है अब मैं नहीं जाओंगी अब तो खुश हो ना बात ख़त अब साथ में पढ़ती है जाने दो उसे बेटी तुम जाओ उसके साथ मेरी बात कब सुनी है आपने अरे शिवा गुस्से में दिख रहे हो वह क्या है सासुमा अपनी माल तो अपनी आपनी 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 को लेकर जो कमिना गुली गया था ना उसके नाम के साथ नेत्रा का नाम पूरे गाउं में लिखा हुआ है यह तो वो जान बुछकर अपमान कर रहा है या फिर नेत्रा भी उसके बहकावे में आ गई है लेकिन वह स्कूल के आसपास नहीं दिखता नहीं है जाकर उसे मेरा दिल बहुत घबरा रहा था बेटा वो उसी से मिलने गई होगी मुझे बहुत डर लग रहा है तेक है मैं जाकर देखता हूं कि मुझे इतना गुशा कि हूं तुम सामने से हटो मेरी फ्रेंड के घर में फंक्शन नहीं है समझे मैंने तुम्हें यहां पर आने के लिए ऐसा कार्ड में प्रिंट करके भीजा है तुम मुझ पर गुशा है यह तो मैं जानता हूं लेकिन एक बार मेरी बात तू सुन ले त इस दिन तुमने मेरे सिर पे हाथ रखके कसम खाई थी और मैंने सचमान लिया और तुम तो डांसर को उठाके लेकर जाते हो और पीते भी हो तुम जूटे भी हो तुमने कहा था तुम्हारी बेहन नहीं है पर वो भी जूट टिकला तुमें एक गुंडे हो अंजाने में कह दिया कि तुम से शादी करूंगी माफ कर दो मैं यह नहीं कर सकती प्लीज रुग जा उस मंदिर में आकर मैंने जगड़ा किया क्या और मैं तो वहां पर आना भी नहीं चाहता था लेकिन तूने आने के लिए बोला था मेरी वज़े से कोई जगड़ा नहीं हो प्लीज अच्छे लड़के हो सकते हो लेकिन मेरे घर वाले तुम्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं करते है तुझे पसंद्ञी हो क्या पूछ रहा हूं मैं तुझे पसंद्नी हो क्या नहीं पसंद्ञा वूँ झालब जहाराद। एए, क्या करेंगो? पाकल हो गयो क्या? ड्राइवर, गारी रोको! तुम्हें मेरे बाता समझ लिया थी कहा? ड्राइवर, गारी रोको! बोलिया, बड़ी मा, क्या? वो घर पर आ गई? हाँ, ठीक है, हेई, चलो वापस! अरे, हमारे गाउ में जगा-जगा जिसका नाम लिखा है न, वो नेतरा का ही नाम है! इसका मतलब उन दोनों का चक्कर है! शकल से तो कितनी भोली लगती है! सबको बोलती है कि कॉलेज पढ़ने जारी है, लेकिन जाती है लड़के से मिलने! कहा है वो, कहा है वो, कहा है बताओ! अरे, पीछाओ, पीछाओ, पीछेओ, चलो पीछेओ, आज उससे बार दूगा उससे, अरे, बचाओ! जाओ, पीछेओ, यह मला भूणा देगा, रे, बचाओ! अरे, चोड़ो! अरे, चोड़ो, चोड़ो! तुझे नहीं चोड़ाएगा! वो, इस लड़की को हात नहीं लगाएगा! तू भी चुपचा भाजा! बार जाई चुपचा! निकल! अपने घर की बाद किसी को पता नहीं चलनी चाहिए ऐसे चिलाएगा तो खोदी सब को बता देगा उसकी और हमारे आगे हाथ जोडता हूँ बड़े पिता जी मुझे मेरा काम करने दिये इतनी जल्द बाजी क्यों कर रहे हो एक बार मेरी बात तो सुनो मुझे कुछ नहीं सुनना आपको कुछ नहीं पता हम दोनों एक दूसरे को पसंद नहीं करते इसलिए मालती को भागा कर उसने मेरा पां है क्या इसलिए मैंने तुम्हें उस रिष्टे की बाद पहले ही बता दी थी मैंने उन लोगों से बात करके फैसला भी ले लिया है तुमारे पिता को बता दिया है वो भी मान गये है कल मंगलवार बुद्वार गुरूवार शुकरवार अच्छा दिन है उसी दिन शादी कर तो यहां रहेगा राइट चालू है ना मतलब यहीं पर बैठा होगा चल कर देखते हैं आजा ए गुली तु यहां पर इस वक्त क्यों बैठा हुआ है नेत्रा ने कुछ कहा क्या तू बोले ता मुझे को घर से उठा कर ले आते हैं बात क्या है कहीं तू डर तो नहीं गया ए गुली क्या बात है यार नेत्रा मुझे बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं और कोई क्यों पसंद करेगा बुल मेरे हर बात तो जूटी होती है बाप कमार है और मैं बैठकर खा रहा हूं और क्या पूरा गाउं मुझे फोकट्चन फोकट्चन करके बोलता रहता है कौन तुम्हारा प्राब्लम मैंने शॉल्ब कर दिया क्या हूँ यार अरे वही एंसी थर्टी सेवन जोड़ी करके लिखा था ना हां उसमें मैंने पूरा नाम लिख दिया अरे अब तक तो यह बात पूरे गां में फैल गई होगी अब उससे कोई शादी नहीं करेगा मेरी वज तुम दोनों मिलोगे कौन है यह अरे वो मुझे प्यार नहीं करती है उसका मुझे दुख नहीं है अभी हो क्या समझेगी प्यार नहीं करती तो मैंने ही सारे लिखा ऐसा समझेगी अरे तुम्लों करता है कि मैं फंचाता है तु भी नां है क्वाटम सब खतम हो गया कि में चुंद भाल दो लिख गुलिया र्लक्वकवयों हब लिख और तुम्हे दो रहे ज़ञे लिख एफ़र दो जुलिया षेघिव्ल्व मैं ये शादी नहीं करना चाहती अब भाईया से बात कीजिए न अरे बेटा वो तुझे दुख थोड़ी ना पहुचाना चाहता है जो भी कर रहा तेरे भलाई के लिए कर रहा है ये थोड़ा सा खाले बड़ी मा क्या हुआ ले एक निवाला तो ले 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 न बड़ी मा अरे आ रही हूँ अच्छा खाना खाके सोजा बड़ी मा कहा हो अरे क्यों चिल्ला रहा है मां मां अरे हाथ हटा मुझे ये शादी नहीं करनी मां फंक्षन में जा रही हूँ बोलकर मुझसे जूट कहा तुमने तुम मुझसे बिलकुल बात मत कर मां मां तुम यहाँ पर हो बड़े पिता जी तुम्हें बुला रहे हैं जाओ जाकर देखो तुम्हारी दादी के घर ये बात बता दोगे तो अच्छा रहेगा बात चुप रही है मैं ऐसा नहीं कर सकता वरना ये बात पुरे गाउं में फैल जाएगी जाकर देखो क्या बात है ठीक है भाईया मुझे ये शादी नहीं करनी भाईया क्यों? उस कमीने के साथ भागना चाहती है ये सच नहीं है भाईया मैं तो उसे ये बताने गई थी कि घर में कोई उसे पसंद नहीं करता मैंने उसे कहा कि वो मुझे भूल जाए लेकिन आप तो ऐसे से मेरी शादी करवाना चाहते है जैसे मैं जानती भी नहीं क्या आप मेरे साथ ठीक कर रहे हैं क्या आपको मुझे पर ज़रा भी भरोसा नहीं है भाईया भरोसा और तुझ पर अरे तुने जो किया उसके लिए तुझे काट कर फेक देना चाहिए था लेकिन तुमेरी बहन इसलिए छोड़ दिया बहुत जल्दी में तेरी शादी करवादूंगा भरोसे की बात करती है भरोसे की बात करती है कर दो कर दो कर दो आपको लगता है कि मैं भाग जाओंगी इसलिए बांध रही हो क्या इतना भी वरोसा नहीं है तो एक दिन में सच में भाग जाओंगी कोई नहीं रोक पाएगा पहले ही देर हो चुकी है जल्दी जाकर जल्दी आना हाँ चलो आरे तुम लोग यहां बैठकर मीटिंग कर रहे हो क्या चलो जल्दी जल्दी काम करो आरे हाथ चलाओ जल्दी गेहु पिस्वाने के लिए मैं ही जाऊंगा हां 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 ए जी मैंने कहा था ना देखिए इसने नए कपड़े पहने हैं मैंने कहा था ना इसका अच्छा टाइम शुरू होगा आपको पता है यहु मैं पिस्वाकर लाता हूं बोल रहा है तीरा वीटा वहां ग्रया प्रवेश का कार्ट सपाने मैं गया था तो वहां किस अधिक वज़ाएसे मेरे सरके बाल उड़ते जा रहे हैं उसको गाली दिये भी न आपका दिन नहीं जाता ना क vais कितनी ही है बहुत 묶्ची है तो बैठे बैटे भी थाट कई ऐसी करता हसुए लो जबेगर हैं कॉर्पे ध्यान है इसका हलो अरे का सो निकरा चारता अरे अब जा रहे हैं अब लोग है इसे वहां रख दे हाँ नित्रा सुना ही दे रहा है बोलो क्या करी यो तुम्हारी शादी हाँ अगले शक्रवार को है है हलो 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 बात करो नित्रा वह थे पागल ने गाड़ी को खेत के अंदर ही छोड़ दिया अरे यह तो हमारी यह है किसी का फोन आया था उससे बात करते करके वो उधर चला गया नेत्रा को सुना नहीं दे रहा है सुन रहे हो ना पता नहीं किसे बात कर रहा है अरे बात हो गई कि नहीं कि यहां से निकालो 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 जलने जलने को ओ अधर है क्या करते हैं तुरे लाला क्या किये तुरे फोन आया था आप अब एठ जा भोलता है फोन था पूर पूर ना यह फिर से उतर जाएगा क्या अब रहे है अब जाए है अब जाए पर जाएगा अब जाए कौन सीनु है कि सीनु मैं गुली बात कर रहे हैं तूंख यह आप प्यार करता है है उसने फोन करकर बताया शुकरवार को इसकी शादी आप इसकी शादी है देख सीनु मोखे अगर वो मजे नए parka को इन प्यार करेगा être अगर तुने कोई भी गड़बड की न तो तेरा सर तेरे धड़ समय अलग कर दूँगा है अलो हलो कर रहे होंगे अगर वह यहां नजर भी आया तो उसे जान से मार दूँगा पहले मेरी बात सुन बोलिए बड़े पिता जी लड़के वालों से मैं बात करता हूं शादी शुक्रवार को नहीं कुरवार को करते हैं क्या कहा हम उससे डर जाएं अरे वह कमीना डर पोक है आप भ लोगों ने तो यहीं प्याटा जमा लिया अरे यार बस ठीक है वो क्या ना कि सब हमने देख लिया क्या हुआ सीनू देखिए चाहे वह रोए या खाना नहीं खाया आप उस पर रहम मत किजिएगा अगर वह बात्रूम भी जाय तो आप उसके साथ जाएएगा समझ गई ना अरे क्यों परेशान हो रहा है मैं हूना मैं उस पर नज़र रखूंगी अरे बाई सांगे लेका जाएएए है आए दावाजी आगया है ऐसे क्यों मैंटें नेयों यह क्टेल्वार क्यों लेकर आएए हो हमने सुना कि कुछ प्रॉब्लम है इसे लिए सब लेकर आए हैं मैं बड़ी आहूं बड़े पिता जी जाओ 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 जीजा के बीच पे अजार बाते होती है चलो चलो खाना खालेते जैसा हमने सोचा सब वैसा ही हुआ ना तो कोई टेंशन नहीं मादा जी मालकिन इस नंबर पर फॉन करके बता दो कि शादी शुक्रिवार को नहीं कल ही जी मालकिन ठीक है आप आराम कीजिए मैं बता दूंगा ठीक है यह देखो कैसे हाथ जोड़के खड़ा है वह अरे यार तुम लोग कहां से आयो बाई नमस्ते पापाजी हां यह सब क्या है चंटी बाई टॉंटी का फ्लैक्स सब अच्छे से बांद दिया है चका चक लग नहींघ्या है क्या चाहिए हाथ तो गरम कीजिये लाल कर दूगा ज़ना मुझसे अरे फोकट में दे रहे हैं आपका नाम ही डाला है ना नाम पता आपका प्लभवा पूरा नाम नहीं लिख पाए इसलिए बीसे बस वालिग ढिंश हो गया और श्या अर्ला तुजे मैं बो सुदरेगा सुदर्जा ए गुली सुनना यार एक छोटी सी प्रॉब्लम हो गई है क्या हुआ उन लोगों ने अपने आदमी पूरे गाउं के बाहर बिठा दियें उसे लेकर आना बहुत मुश्किर हो गया है यार मेरे घर का ग्रीप रवेश है हार जारा मोटा और बड़ा बनाना अर्जन्ट में एक शादी का कुछ करके दे रहा हूं तब तक आप चाय पी करा जाएगे ना मैं बना दूगा गुलाब के फुल ज्यादा डालना ठीक है पचास तुपा में सारे गुलाब इसी में डाल देता क्या बात है बाई सुबह सुबह इसे परिशान कर रहे हो तुम लोग अबे नेतरा की शादी फीक्स हो गई है समझा तो अभी क्या करना है अरे करेंगे क्या तेरी गाड़ी से उसे भगा कर ले जाएंगे और क्या कल सुबह 10 बजे हनुमान मंत्री के पास आ जाना प्लान क् चोड़ना है इसे हम लोग सोचने ने क्या करना है अब बता दोस्ती के लिए आएगा कि नहीं आएगा अभी अभी तो मैंने एक नई गाड़ी खरी दिये इसे तो मत बदान को रहा यार पिछली बार उस लड़की को लाकर के बहुत बड़ी गलती कर दीती यार अब तुमा आएगे मैं कब भूल लेकर घर पहुंचेंगे जब बीच रोट में बैटा हुए पिशाप कर रहा है अरे यह तो अपने परमेश्वार जी है क्या पंचाय दी परमेश्वार नीचे बैटके क्या कर रहे हो हां अरे वह मेरी गाड़ी का किक गुम हो गया है ना तो मैं बस उ अरे हमारा चोड़ो तुम क्या कर रहे हो भगवान के लिए था यह शादी के लिए हार बनानी को बोला भगवान का नाम ले रहे हो ही क्या है अपना मूँ बंद रखना क्यों मुझे सुबशीवा पसा रहा है क्यों काम दिया वो करके देना गल्दी हां मैंने शादी के तुम को पता नहीं चला ची यह हां हां अरे लेट हो गया हो आरा हूं आ गुली उसके हाथ में फोन ने फिर भी आलो बोले जा रहा है जिस दिन से हमने मर गया ऐसा अनौंस किया उस दिन से वह ज्यादा ही पागल हो गया है चोड़ना यह अब आब तो जल्दी बनाना अगर मूरत निकल जाएगा ना तो मेरा बाप मुझे बहुत मालेगा ठीक ठीक भाई दे तो रहा हूं भाई अरे वो आदमी शुकरवार को आया था बोला था कि उसे शादी के लिए हार बनवाने और कर आधिर्यात को आकर बोला कि सुबही शादी तो जल्दी हार चाहिए और अभी क्या सब खतम हो गया नेत्रा की शादी आज ही होने जा रही है कि अटे बेकार गाड़ी है रेक भी टीक से नहीं पड़ते हैं सिनुप सिनुप मैं हार लेने गया था उसमें बुल्दी ने मुझे वाह देख लिया अधि बता रहा है अरे रुख तो मेरी बातों सुन पहले म मैंने वहांपर यह बोला कि हिया भगवान के लिये लेकर ढ़ल रहा है बहुत बड़ा काम किया चलवा हूं किया सालेसाब कैसे हो मैं गुली बात कर रहा हूँ है साला कौन कौन है तेरा साला अरे तेरी बैंसे अगर नहीं बनेगा तो क्या चाचा बनेगा एक बात बता शुकरवार को शादी कर रहा हूँ अरे साले साब मैं तो पहले से नाचने में फेमोस हूँ एक तो तुमने मेरे पैरों में घुंगरू बांदिया था तो मैं चुप कैसे रहूँगा अब तो मैं बस ता दिन दिन दा ता दिन दिन दा ऐसे नाचता ही रहूँगा देखते रहे ना मेरी बेहन की शादी एक गंटे में होगी तो मैं कब कह रहा हूं कि दो गंटे में होगी मैं भी तो वही कह रहा हूं कि एक गंटे में होगी बहुत चर्बी चड़गी तुझे अगर तेरे अंदर हिम्मत है तो गाउं के अंदर पैर रख कर दिखा अरे मेरी बेहन को ले जाना से शादी रुखती है क्या दूले को ले जाने से शादी नहीं रुखती ज्यादा ओडमात तेरे घर के होने वाले दामाद से ले बात कर हलो सीनू हलो आप क्या करता है बोल तू आकर लेकर जाएगा या फिर अपनी भेन के ऐसी शादी कर लेगा अरे साले साहब चिक सिंक्री में आकर अन्ना गोड़ा का बिगी चका है पूछो तो चोटा बच्चा भी लेकर आएगा रखता हुआ साले साहब मेरी बात सुनो या यार इस Wakी से शादी करने के लिए जया हाइन में लाइन में खडी लाती आ और वो वेचार वह उसने एक लड़की को पसंद किया, वो लड़की नहीं है, पागल है, गाहों के लोग मेंटल मेंटल बोलते हैं, इसलिए वो उसे शादी करना चाहता है, तू बीच में कहां से आटप का यार, राज कुमार की तरह दिखते हो यार, तू भी यार कितना हैंसम लगता है, चश्म वो अभी बीर मांगेगा, तो कहां से लेकर आएगा, अरे जल्दी-जल्दी करो न, बहुत देर हो रहा है, आरे आते हैं बाबा, तू तो हमेशा जल्दी में रहता है, क्यों रे, तू किससे बात करी है, कब से फोन पर लगी हुई है, हां, बुआ, वो फोन करके बोल रहा ह है कि वो दूले को उठा कर ले गया है, बगवाल, यहां तो फिसर ट्रावार शुरू हो है, आप चुप रहे, क्या चुप रहा हुँ, मैंने जैर नहीं पिया था, और मैंने जैर पिया, ऐसा पूरे गाउं में फेला कि मेरा अपमान कर दिया, वह बगवाल, हमारे खांदार आप में के लिए ही वो यह सब कर दहा है, आप मैं क्या करूगी है, बगवाल, अरे चिलाओ नहीं तो और मैं क्या करूँ, आप शांत हो जाओ, सब को पता चल जाएगा, चलो अंदर चलो, चलो क्या वो दुले को छोड़कर चला गया, जरूर वो कोई प्लान मना रहा है, शादी रजिस्टार ऑफिस में नहीं घर पर होगी सब लोग घर पर आ जाओ समझ गए ना अरे यह सब ड्रामा ड्रामा और कुछ नहीं है इसने कोई जहर नहीं पिया है तुम्हें अरे आप भी ना इसने जहर पी लिया है और आप पूछे हैं हसी क्या हसी क्या आप लिए हैं प्लैने तुम ले नहीं है तुम सब को बेकु बना रही है यह तुम सब के जोड़ता हूं समझो इस बात को यह जहर नहीं पिया नहीं पिया नहीं पिया जब लेकर जाओ उसने कुछ नहीं पिया है तुम कैसे जाते हो बचसार कर रहा होगा हां सुनो हमारी नेतरा ने सहर पी लिया है क्या कहा हो तुम लोग उसे अभी होस्पिटर लेकर जा रहे हैं है उसे हॉस्पिटल लेकर मत जाओ घर पर लेकर आओ मरने दो उसे निर्दाई कहीं का गाड़ी रुको कि डॉक्टर किसी भी तरह मेरी चलिए चलिए आप बहार चलिए प्रिशेंट को परिशान मत करें हां नर्स डॉक्टर साब हाई अरे यह तो यह वह ऊस्पिटल है ना मैं छोड़ू वारी उससे यह जूजर यह पर तो किसे लूजर बोल रहा है थोड़े देर रुक्ट अन्दर पर जाए तुम चुप रहा हूं चल रहा है हनिवून चल रहा है किसे पता तू फोन देख फोन पर अरे मत जाए अंदर लोग इधर होने चाहिए इधर भी नहीं है उद्धार देखना चाहिए तुझा रहा है यह लोग भाग गए तुझा कर रहे हैं वो लोग पीछे के रास्ते से भाग गए है अब यह क्या ला रही हो आप अरे डॉक्टर ने कहां बच्ची को फल खिलाओ ग्लुकोज और लेकर आई हो बहुत ही अच्छा काम किया लेकिन एक काम और करो एक फल तुम लो एक इसे देदो यहीं बैठके खाओ वो दोनों पीछे के रास्ते से निकल के भाग चुके हैं अब जाओ देखो कहां कुई मेरे बच्ची है गाड अब यह लोग मुझे वेकू समझते हैं यहीं समय में तो कुछ आता निया है यह चल्ले गाड़ी नुकाल चल्वार को पीने का नाटक करने को कहा था मुझे पता था कि तुम शादी वाले दिन जरूर आओगे और दूले को लेकर चले जाओगे इस विए आज मैं नही लोग तो है तुम्हार ह 14 तरय कि एक फवास लुग तैसे फ। ऑर हो लोग कि ट्रफंस जलुझ कि जेल्दी जल्थ है यही जल्दी चल्थ चले हैं देख देख इसको लगता है कि इस परमियशेट पार नजर रही है आरे यहां क्यों गाड़ी रोक पीछा करता हूं यह लगता कोई बना रहा है या चल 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 आज़ा आजा आजा और पिजह और पिचे और पिचे और घृट मगे हैं मृत भाग्वान को निजा थरा अरे कुछ तो दीख रहा है ना तुम अपनी आंखे बन करल अलो भ्यार से बटी से अपनी आंखे बन करो ृट करें इसने तो मंगार्ण सुथ में बाइंदिया परमेश्वार शादि का खाना खाने आ जला तू चल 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 जलदी चलो खाना खाना जाना है कि नहीं रहे बट जल जल चल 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 चलो चल आहाँ सुन रहूँ क्या हुआ कि हैं उसने मंगल्सूत्र को फैंका ये और उसे दुली के सार्दि करेंगे देखो मैं कार में तुम्हें मंगल्सूत्र भांता तो तुम मानती क्या अभी हर पर जाओँगा तो मेरा बाप हम दोनों की शादी करवाएगा क्या वो तो इतनी बड़ी तलवार लेकर हमारा इंदजार रहोगा हूं रोकॉस्ट को भालप सबीदिया दो निक्ता वहां गया है यह से कितर गया होगा यहां से कि दो यह इदर यह इदर अरे कुछ समय में यारा क्या करूं में मौत का समाचार उस दिल में माइक लगा के मौत का समाचार दे रहे थे ना आज भी वैसा ही बोलोगे तो छोड़ दूआ किया रहा है आजाओ आजाओ तुम में से कोई मताना ने मैं आ रहा हूं मैं डारेक्ट जाता हूं दर ताओं मैं यह सैट नहीं होगा हां अब पताता हूं मैं आज़ा आजो क्या करा देखते हैं यह वाग गया है इस तो कहीं गया बोला गया इन सब चक्कर में मैं ने वेकार जगणा मोल ले लिया अब क्या करूं मैं चुप चाप से ही आपने आपको स्रेंडर कर देता हूं तो अरे भाहिसा और अरे यह तो गुली की गंग नहीं आप जह शम्ज़ोता कर ना है इतना सारा रंग लेंग कि आप कौन से फंक्शन में जा रहे हो हैं क्या हो रहा है यह बताओ ना है कोड़ाई जी अपने बेटे को भी बुलाईए अरे आप मुझे शांती से रहने दिजिए ना पूजा कीजिए ना आप क्या माजी अपने बेटे को छोड़ कर वो कहीं बाहर गया है आप शुरू कीजिए ना ठीक है उसका इंतजार करते करते तीन मुरत निकल चुके हैं अब तुम्हें मंगल सुत्र बांधने के बाद मुझे बहुत डर लग रहा है नित्रा बाहरी देश में जाकर बहुत सारा पैसा कमाना चाहता हूं नित्रा और तुम्हें जिन्दे की पर हमेशा हमेशा के लिए खुश रखना चाहता हूं क्यों दादा जी कैसे और बहुत सारी मिटाई खाना क्यूं बेटा इतना अच्छा घर बांधा मेरे लिए एक साड़ी नहीं खरी सकता था मेरे बेटी की शादी में तुम्हें रेश में साड़ी दूंगा अभी तो तुम पेट बर के खाना खाओ क्या हुआ यह सुद्रेगा नहीं कभी भी शादी करके ले आया किसी को अरे उस लड़की की आज ही शादी थी उसे मंडप से उठा कर ले आया है वह तो मेरा अपमान करने के लिए शादी करके लिए यह तुम्हारे पापा अरे यह तो अच्छी बात है ना तो चिलाने वाली कौंसी बात है इसको तुम्हारी हिस्जत की धंचिया उड़ादी तुझे अरे पहले लुंगी पहनो अरे तुने और तेरे बेटा ने मिलके देखा क्या इज़त दिये मुझे गाओं के सामने लुंगी उतर की तो क्या हुआ तुम लोग ऐसे क्यों खड़ी हो जाकर आर्थी लेकर आओ मेरी बहूं की आर्थी उतारनी है यह अगर किसने आर्थी उत लोड़ने की बात कर रहा है और यह तो ऐसे हैं तुम जाकर आती लेकर आओ मेरी तुने तो सच मुझे कमाल कर दिया या यार शादी कर ली मुबारक हो बहुत बहुत मुबारक हो है हटो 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 रास्ता दो हटो हटो अरे और तुमारी तुम्हें मेरी आखों के सामने से तुमेरी आखों के सामने बहुको लेकी जा रहा है मैं देखता हूं तुझे रोकों से चंद कुंडे आ करके गाउं की बहुको तुम्हारे साब ने खीच कर लेकर जा रहे हैं और तुम लोग कि यहां पे खड़े खड़े तमाशा देख रहे हो हातों में चूया पहन लिए तुमने बच कर नहीं जाना चाहिए था नहीं किसी को भी आपके पीछे को तुम मुझ देख रहे हो ना शादी के दिन कैसा तमाशा हो रहा है या बड़ा तमाशा है पीछे रट नहीं तो सबको बार दूंगा कि अगल तर्वार उठारे हो उसके साथ कोई नहीं ऐसा समझ नहीं हो गया मैं उना इसके साथ मेरे घर के पास आया है मेरे सालेशाब और उन पर तलवार उठारे हो शरमानी चाहिए तुम लोंगों को आजाओ कौन आता है देख लेता हूं एक-एक काटके रख दूंगा ठीक है बेटा रात को मिलना वहीं पर बात करेंगे समझ गया है कार स्टैन पर वहीं बात करते हैं देखा तुने तेरे बेटे को शादी होए अभी आदा घंटा भी नहीं हुआ है और अभी से अपने साले की साइड लेने शुरू कर दिया बीवी का इतना तरफदार है कहीं बीवी के बातों में आगे हमें साड़क पर ना फेलके जी है कि चल गाड़ी निकाल कि यह क्या है गोड़ा जी आप बेना ग्रह प्रवेश का निमंत्रन पत्र दिये हो और उसी के खर्चे में बेटे की शादी भी करवा दी क्या बादी आप इस वक्त आप क्यूं तमाशा क कर रहे हो खाना खाने आये हो खाना खाकर जाओ ना सब लोग आओ यहां पर दूला दुलन को लेकर आओ क्यों रही हो सब कुछ ठीक हो गया है हां चलो आजाओ घुली यार तुने बार्वी पास कर ली कि नहीं है वैसे तुमने कितनी पढ़ाई किया हरे तुम्हें पता नहीं है क्या हमारे गाव में मैं ही सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा लडगा हूं बी एसी कंप्यूटर साइ अब आप जूब के लिए ट्राए कर रहा हूं आप जूब के लिए तुम पर गया है अधा अराम से अराम से अराम से तू मेरे बेटे से मिलने के लिए आया ना तो मैं बहुत खुश हो गया अब मुझे ज्यादा कुछ नहीं चाहिए मेरे बेटे को तुम्हारे गोद में बिढ़ा कर कान में छेद किया उतना ही मेरे लिए काफिया है और कुछ नहीं ऐसा क्या तूने तो मेरे गाउं के पगवण मैं भेजता हूँ मैं कुछ इंतिसाम करता हूँ बस छे मेना यहां रहने दो छे मैने के बात देखना कॉन माइकालाल मेरा क्या उखड़ता है मैं भी देखता हूं जो हो सके वो बात करो जीजा क्यों यह नहीं होगा क्या बिलकुल होगा देखना जरूर होगा हुँ